स्वागत दोस्तों चलो आज आपको दिखाते हैं पालक पनीर कैसे बनता है यह पनीर यार हमने थोड़ा सा ना फ्रिज में रख जाता तो वेट हो गया इसका पानी थोड़ा ओडा रहे हैं पालक को हमने किया ग्राइंड मिक्सी में नॉर्मल घर में जैसे हम करते हैं और बस अब अब पहला है इसको चलोई हम स्टेज करेंगे तकी हैएबा जुशन्स अफ़ी ग्राइंड मिंक्स करेंगे ऊड़ी से खरा के ठाकि यह र से चलगार इसको मिक्स करेंगे आपको इसके अंदर छोड़ा पनी डाला लेकिस उस से पहले जितना वी पालक तो मसाले के अंदर डाला गया है जो ग्राइंड के अब अपालक है इसको हम स्टेर करेंगे ताकि evenly हर जगा वह मसाला मिक्स हो जाए और इसका करद जब चेंज होने लग जाए बिल्कुल अच्छी तरह की युनिफॉर्मली मिक्स हो जाए तो हम इसमें अब धीरे-धीरे पनी डालेंगे जो कि हमने फ्राइ करके रखा था ठीक हम नॉन फ्राइ भी डाल सकते हैं वह अपनी चॉइस अपना टेस्ट है और बस इस तरीके से इसको और फ्राइ कीजिए तो और अच्छे से बन जाएगा स्टेर कीजिए टेस्ट करके बताएगा कैसा लगा कमेंस में आके पताएगा कि आपने जो बनाया उसका टेस्ट कैसा था और ये रेसिपी आपके काम आई की नहीं हमेशा ऐसी एची एची वीडियो लाते रहते हैं तो उसके लिए आप वीडियो को लाइक करें चैनल को सब्सक्राइब और ऐसे ही अपनी मुस्क्राइड बनाए रखिए तो झाल